Welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम बताएँगे कि ई vidyavahini में student progression करने के तरीके तथा तो स्टूडेंट को प्रमोट करने के तरीके 2021-22 से 2022-23। सबसे पहले हम लोग क्रोम में E B B Jharkhand dot government dot in पर सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद इस प्रकार इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद welcome to e vidyavahini में लॉगिन करेंगे। उसके बाद सिलेक्ट यूजर टाइप, इसमें हम लोग लॉगिन करने करेंगे तो इसमें जो स्कूल है स्कूल में हम लोग लॉगिन करेंगे। उसके बाद अपना जो यूडाइस कोड है, यूडाइस कोड हम लोग इसमें इंटर करेंगे, जो जो let solve this math problem. उसके बाद साइन इन करेंगे। साइन इन करने के बाद इस प्रकार इंटरफेस दिखाई देगा। तो लेफ्ट साइड में जो तीन जो लकीर है इसमें हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो स्टूडेंट एक्टिविटी है वहाँ पर क्लिक करेंगे। student progression पर हम लोग क्लिक करेंगे। इस प्रकार दिखाई देगा। इसमें देखिए बीस इक्कीस से इक्कीस बाईस से बाईस तेईस से। अगर हम लोग इक्कीस बाईस में क्लिक करेंगे तो उसका पूरा स्टूडेंट जो एनरोलमेंट है दिखाई देगा जितना है। तो उसमें हम लोग देख लेंगे टोटल जो स्टूडेंट इसमें जो संख्या दिखाई देगा। उसके बाद लेफ्ट साइड को स्क्रॉल कर, करेंगे। करने के बाद उसमें न्यू एनरोलमेंट इक्कीस बाईस है। उसके बाद देखिए यहाँ पर प्रोग्रेशन फ्रॉम इक्कीस बाईस टू बाईस तेईस, उसमें हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस प्रकार इंटरफेस आएगा। इसमें एकेडमिक ईयर लिखा हुआ रहेगा दो हज़ार इक्कीस बाईस से दो हज़ार बाईस तेईस, डिस्ट्रिक्ट ब्लॉक क्लस्टर सब इसमें उसमें जिस क्लास को हम लोग प्रोग्रेशन करना है उस क्लास को हम लोग सिलेक्ट करेंगे। मान लीजिए आप अभी हम लोग फाइव क्लास का प्रोग्रेशन करेंगे तो उसमें लिखिए उसके बाद सेक्शन डालना होगा, सेक्शन ए। उसके बाद सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद पाँच फाइव का जो स्टूडेंट सब दिखाई देगा। इस प्रकार स्टूडेंट का नेम दिखाई देगा। इसमें हम लोग मान लीजिए करते हैं चांदा सोरेन, तो इस साइड जो लेफ्ट साइड में जो बॉक्स है उसमें हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सीधा चांदा स्क्रॉल करेंगे लेफ्ट से राइट, उसका सब दिखाई देगा डेटा। तो इसमें जो सिलेक्ट है इसमें सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट में देखिए इसमें चार ऑप्शन आएगा, promoted, repeater, promoted move to other school, drop out. जो उसके बच्चे के लिए सूटेबल होगा वही उसमें क्लिक करना है। इसमें जैसे हम लोग प्रमोटेड, तो प्रमोटेड में हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक में प्रमोटेड दिखाई दिया, देखिए वो फाइव से क्लास सिक्स में प्रमोटेड हो गया।
इसमें इसमें ग्रेड परसेंटेज ऑफ मार्क कितना परसेंट, इसका परसेंट आया सिक्सटी फाइव परसेंट। उसमें एंट्री कर देंगे हम लोग, ग्रेड भी दे सकते हैं या परसेंटेज भी दे सकते हैं। प्रमोटेड सेक्शन और ए है, उसके बाद अटेंडेंस कितना उसका अटेंडेंस था वहाँ पर एंट्री करना है। इस अटेंडेंस है सेवेंटी टू उसमें हम लोग करेंगे। तो इस यहाँ पर जो है facility received by C W S N not applicable. उसके बाद number of uniform to set, यहाँ टेक्स्ट बुक ई एस। उसके बाद ये कंप्लीट हो गया। इसमें ज़्यादा देखना है, इसमें जो उसका अटेंडेंस और परसेंटेज ऑफ मार्क्स, तो उसके बाद ऊपर स्क्रॉल करेंगे, उसके बाद जो प्रोग्रेस है वहाँ पर हम लोग क्लिक कर देंगे। तो इसमें आएगा are you sure to submit, तो ये श्योर, श्योर में हम लोग क्लिक करेंगे। इस प्रकार स्टूडेंट प्रोग्रेस सक्सेसफुली ओके पर हम लोग क्लिक कर देंगे। इस प्रकार वो दो हज़ार इक्कीस बाईस से बाईस तेईस में प्रमोट हो गया। इस प्रकार हम लोग स्टूडेंट को evidyavahini में प्रोग्रेशन कर सकते हैं। धन्यवाद।